हेलो फ्रेंड मैं आनंद राज आप सुबगी दिखिए बीपीएसी का जो दुसरा चरण का बाहली है इसमें कुछ बदलाव क्या गया है पहला चरण से देखिए सबसे पहले तो इसमें आपेरिंग वाले को मौका नहीं दिया है वह सीटेट अपेरिंग हो या बीएड अपेर बार जो पहला चरण में पांच अप्शन था इस बार आपका देर्सों का एकजाम होगा यानि दो दिन अभी एकजाम नहीं होगा पिछले बार दो दिन होगा था डेर्सों में 120 मेरिट बनेगा तीस नंबर का भासा का कॉलिंग फाइम पर रहेगा समझे उसी में रहेगा आ क्योंकि हिंदी वाला लेंग्वेज वाला में इसे पिछले बार आधा गंटा में कोस्टर बनाएके लोग सब बैठे होगे ते समझे अब देखिए अपेरिंग वाले को मौका नहीं दिया है इस बार जो भी लोग आप लोग फॉर्म डालिएगा अच्छा से डालिएग कि बाद में आपको सुधारने का मौका वेगारा नहीं मिलेगा समझ गए तो देखिए लिखा हुआ है कि भी पिछले बार जो महिला पूरूस में बाट कर लिया गया तो वैसे इस बार भी होगा इसे ग्री प्रमंडल में देने का प्रियास क्या जाएगा यानि जैसे तिरूत प्रमंडल है तो उसमें जितना जिला आता है उसी में जैसे मलेजी आ मुझपप में मुझपव में हो सकता है मुतिहारी आपका मतब़ी चंपरन दिया जाए सिता मटी दिया जा शिवर दिया जा ऐसे हलाकि कम अभियार्ति वाले विश्य में ऐसा भी हो सकता अप्यारिंग कंड्रियेट नहीं दे पाएंगे परिक्षा में बैठने के लिए वांचित युकता चाहे वो बीएड और डीलर जैसे प्रस्टिंगे समध्य युकता हो असनात अब बदल गया है ट्राइवेकर का नियम पर्थम चलन को निक्ष्च के निक्ती में समान अंक आने की स्थिति में पहले आवेत को उमपर विचारी किया जाता था अब उसके समान होने की स्थिति में अंग्रेजी और मला के नुसार नाम की उरेता दी गई थी लेकिन इस बा होने की स्थिति में समझे क्वालिंग फाइप पर जो आपका है उसमें देखा जागा किसमें फिर उसके बाद आपका चैन के जाएगा अब देखिए इस बार फॉर्म भड़ने में कोई गल्ती नहीं किजेगा ध्यान से बरियेगा तब फॉर्म सम्मीट करने से पहले आवेद फिर उसके बाद आपको दोबारा रेजिटेशन करना होगा अब देखिए प्रशन हलना को मिलेंगा धाई घंटा प्रशनों कुल संख्या को 120 से बठा कर देर सो करने कारण परिक्षा कि अवदिया बढ़ाद कर अराई घंटा कर दीगे अब देखिए आपको सब्जेक्ट क को चात्रों के बढ़ने की जड़ूत नहीं पड़ेगी वलकि उन्हों अपना आवेदन में जिस सब्जेक्ट को भरा है वह अपने आप सिस्टम के दोरा ले लिजाएगी अव्यारति को प्लस्ट का सिंकला में उसी सब्जेक्ट को चुनना होगा जिसे फॉर्म में भरा है स तो महिला का जो सीट है 15,842 सीट अरक्षित है महिलाओं के लिए 16,140 सीट जेनरल है उसमें फिर कैट्गोराइज होगा है सीट इसमें गनीत विज्ञान में 58,850 सीट है समाजी विज्ञान में 480 है समझे ऐसे करके हिंदी में आपका ऐसे करके आपका सीट है नौमादस में सीट सब दिया हुआ है तो कहने के मतलब यह हुआ कि अब ज्यादा दिन नहीं और एक्जाम पढ़ लिए जाएगा समझ गए तो अच्छा से आप लोग पढ़िए और अच्छा से आप लोग एक्जाम दीजे समझ गए कि अ